2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर नई रणनीति तैयार करने में akhilesh yadav जुटे हुए हैं। पहले नीतीश कुमार से मुलाकात हुई और आज दिल्ली जाकर lalu yadav से मुलाकात की। हमारे साथ यूपी सरकार के परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह जी, उनसे जानेंगे। ये 24 के पहले akhilesh yadav बिहार के नेताओं से बहुत मिल रहे हैं, नीतीश कुमार से मिले, आज lalu yadav से मिले।
लालू जी उनके रिश्तेदार हैं और स्वास्थ्य ठीक नहीं है तो हो सकता है उनके स्वास्थ्य के हालचाल लेने गए होंगे। और बाकी तो सभी राजनीति का उन्होंने प्रयोग कर चुके हैं उत्तर प्रदेश में, अब कोई नई प्रयोग करने के लिए कुछ बचा नहीं है। भाई पूरब और पश्चिम, भाई जो उनके मुख्य प्रतिद्वंदी भाई बहुजन समाज पार्टी से भी उन्होंने समझौता किया, तो इससे बड़ा राजनीतिक बदलाव उत्तर प्रदेश में क्या हो सकता है। फिर भी लगातार वो उत्तर प्रदेश की राजनीति में उनको असफलता मिलती रही। 14 में खुद मुख्यमंत्री थे, 17 में भी थे और उसके बाद 19 और 22 भी वो लगातार हार रहे हैं। तो हमको ये नहीं लगता है कि अब कोई भी राजनीति ध्रुवीकरण उत्तर प्रदेश में या कोई पूरे देश में अब कुछ होने वाला है, क्योंकि भाजपा को अपने भाजपा से ही चुनौती है और हम लोग जो पिछला काम किए हैं उसी को और बेहतर हमको और क्या कर सकते हैं उसका है। विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं है। और जहाँ तक बिहार का सवाल है, बिहार में खुद नीतीश जी ने जंगल राज के खिलाफ में उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के साथ मिलकर के सरकार बनाई थी और आज फिर से उस बिहार को जंगल राज के तरफ उन्होंने ढकेल दिया है। तो बिहार की जनता अपने आप को छला महसूस कर रही है और इसका समय आने पर वो जवाब देगी।
80 सीटें लोकसभा के उत्तर प्रदेश में, 40 बिहार में, कुल 120 सीटें हो जाती हैं। बड़ी बड़ी हिस्सेदारी यूपी बिहार की है, इससे फर्क नहीं पड़ेगा दोनों साथ आएंगे तो?
देखिए, दोनों साथ साथ चुनाव पहले भी लड़ चुके हैं और मैंने जो भी विपक्षी दल है, चाहे यूपी में हो या बिहार में हो, अभी तो मोदी जी की जो है लोगों ने लहर देखा है। अब इस बार तो आप देखेंगे कि जो सुनामी आने वाली है और इस सुनामी में जो 2-4 सीट इन लोगों के पास थी ना, वो भी बह जाएगी।
तो ये आपने सुना क्या कहना परिवहन मंत्री दयाशंकर सिंह का। वो कह रहे हैं कि अभी तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लहर देखिए और अब 2024 में सुनामी आएगी, कोई किसी के साथ मिले, लेकिन 2024 में एक बार फिर BJP को ही जीत मिलेगी। कैमरा जितेंद्र के साथ अनुभव शुक्ला, ABP Ganga, Lucknow.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी। ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।